Hello friends, welcome to my YouTube channel. आज के इस वीडियो में CRPF Head Constable Ministerial के लिए Practice Set करने वाले हैं। इस Practice Set में हिंदी और सामान्य ज्ञान के प्रीवियस ईयर के क्वेश्चन इस वीडियो में डिस्कस करेंगे। तो इस वीडियो को पूरा ज़रूर देखिए। वीडियो अच्छा लगे तो प्लीज़ वीडियो को लाइक और शेयर जरूर करें। जिन बच्चों ने चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब करके नोटिफिकेशन बेल ऑन करना ना भूलें। स्टार्ट करते हैं आज का वीडियो। एक क्वेश्चन के लिए आपको दो से तीन सेकंड का समय दिया जाएगा। दो से तीन सेकंड के बाद मैं आंसर क्लियर कर दूंगा। तो आज के सेशन में पहला क्वेश्चन रहेगा, नवग्रह शब्द में कौन सा समास है? सही जवाब हो जाएगा द्विगु समास। अब देखिए, द्विगु समास पहचानने का तरीका क्या है, तो ये समझ लीजिए कि किसी शब्द में अगर संख्यावाचक शब्द आ जाए वहां पर आपका द्विगु समास हो जाएगा। द्वंद्व समास जहां पर योजक चिन्ह आ जाए वहां पर द्वंद्व समास हो जाएगा। तत्पुरुष समास कर्ता ने कर्म को या को आ जाए, कर्ता ने कर्म को, जैसे कि कर्ता ने कर्म को कर्म के द्वारा मैं पै पर वगैरह वगैरह ये होता है, तो वहां पर आपका तत्पुरुष समास हो जाता है। बहुव्रीहि समास जिस वाक्य में किसी प्रसिद्ध व्यक्ति या भगवान के नाम आ जाए वहां पर आपका बहुव्रीहि समास होता है। तो ये नवग्रह में हो जाएगा द्विगु समास, संख्यावाचक शब्द है। दूसरा क्वेश्चन देखिएगा, चेहरे पर हवाइयां उड़ना मुहावरे का अर्थ क्या होगा? डर से घबराना, कुरूप होना, अत्यधिक सुंदर होना, स्वास्थ्य ठीक ना होना। चेहरे पर हवाइयां उड़ना, चेहरे पर हवाइयां उड़ना मुहावरे का अर्थ होगा डर से घबराना। अगला क्वेश्चन, निम्नलिखित में से कौन सा शब्द उत्सुक शब्द का विलोमार्थक होगा? कौन सा शब्द उत्सुक शब्द का विलोमार्थक होगा? उत्सुक शब्द का विलोमार्थक शब्द होता है ऑप्शन we correct हो जाएगा, अनुत्सुक। यह आपको ध्यान में रखना है, ठीक है। बढ़ते हैं अगले क्वेश्चन की ओर। सो गाइस, अगला क्वेश्चन देखेगा, निम्नलिखित में से कौन सा शब्द तरंग शब्द का अनेकार्थक नहीं है? तरंग शब्द का अनेकार्थक शब्द कौन सा नहीं होगा? लहर, स्वर लहरी, उमंग या नौका। ऑप्शन डी करेक्ट हो जाएगा, नौका। अगला क्वेश्चन, उत्थान का विलोम शब्द क्या होगा? उत्थान का विलोम की बात हो रही है तो उत्थान का विलोम शब्द होता है ऑप्शन बी पतन। अगला क्वेश्चन देखिएगा तैतालीसवां क्वेश्चन है, निम्नलिखित में से कौन सा शब्द स्त्रीलिंग नहीं है? कौन सा शब्द स्त्रीलिंग नहीं है? गर्दन, कमर, कान, जीभ। कान शब्द जो है गाइस ये स्त्रीलिंग नहीं है। चौवालीसवां क्वेश्चन देखिएगा, सत्याग्रहियों के समूह को क्या कहते हैं? तो सत्याग्रहियों के समूह को हम कहते हैं जत्था। ऑप्शन सी करेक्ट हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिएगा, निम्नलिखित अनेक शब्दों के बदले एक शब्द लिखें जिस पर विजय पाना कठिन हो, उसको क्या बोलेंगे? अनेक शब्दों के लिए एक शब्द जिस पर विजय पाना कठिन हो। दुष्कर, दुर्मय, दुर्लभ, दुर्जय।
सही जवाब हो जाएगा दर्जय, ऑप्शन डी करेक्ट हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिएगा, अगला क्वेश्चन है कि केस का शाब्दिक अर्थ क्या होगा? चाबुक, कसौटी, दबाव, कसना। केश का शाब्दिक अर्थ क्या होगा? तो केश का शाब्दिक अर्थ होता है चाबुक, ऑप्शन ए करेक्ट हो जाएगा। अगला क्वेश्चन, चोर की दाढ़ी में तिनका लोककृति का सही अर्थ क्या होगा? चोर का स्वयं डरना, चोरी की पहचान होना, दाढ़ी गंदी होना, हर चोर की दाढ़ी होना। चोर की दाढ़ी में तिनका, तो सही जवाब हो जाएगा चोर का स्वयं डरना। मान लीजिए जिसने चोरी की है तो वो स्वयं डरेगा ना, तो यहाँ से ज़ाहिर सी बात है कि चोर की दाढ़ी में तिनका, उसने चोरी उसने खुद की है। नेक्स्ट क्वेश्चन देखेगा, वैजयंती शब्द का पर्यायवाची शब्द क्या होगा? माला, धागा, पताका, उपरोक्त में से कोई नहीं। वैजयंती का पर्यायवाची शब्द क्या होगा? तो वैजयंती का पर्यायवाची शब्द होता है पताका, ऑप्शन सी करेक्ट हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन, चांदी काटना मुहावरे का अर्थ क्या होगा? धातु कर्म करना, चोरी करना, लाभ ना होना, मौज होना। चांदी काटना मुहावरे का अर्थ क्या होगा? चांदी काटना यानी कि मौज करना, ऑप्शन डी करेक्ट हो जाएगा। सो का नेक्स्ट क्वेश्चन देखेगा, दोहा और चौपाई ये कैसे छंद हैं? मात्रिक छंद, मुक्त छंद, वार्णिक छंद या वर्णिक छंद। दोहा और चौपाई ये कैसे छंद हैं? तो ये एक मात्रिक छंद है, ऑप्शन ए करेक्ट हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिएगा, महात्मा गांधी की हत्या कब हुई थी? 30 जनवरी 1947, 30 जनवरी 1948, 30 जनवरी 1946 या फिर 30 जनवरी उन्नीस सौ उनचास। गांधी जी की हत्या कब हुई थी? तो गांधी जी की हत्या 30 जनवरी 1948 को हुई थी, ऑप्शन बी करेक्ट हो जाएगा। सो गाइस नेक्स्ट क्वेश्चन देखिएगा, वह प्राचीन नाम क्या है जिससे पटना शहर को जाना जाता है? उस प्राचीन, वह प्राचीन नाम कौन सा है जिससे पटना शहर को जाना जाता है? ऑप्शन सी करेक्ट हो जाएगा, पाटलिपुत्र। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिएगा, सिरके का रासायनिक नाम क्या है? सिरके का रासायनिक नाम क्या होगा? तो सिरके का रासायनिक नाम होता है acetic acid, option B correct हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिएगा, निम्नलिखित में से कौन सा गुण भारी हैवी वाटर नहीं होता? चार ऑप्शन आपके सामने दिए गए हैं, आंसर आपको कमेंट बॉक्स में बताना है। कौन सा गुण भारी पानी हैवी वाटर में नहीं होता? ऑप्शन ए करेक्ट हो जाएगा, भारी पानी का क्वथनांक साधारण पानी से कम होता है। अगला क्वेश्चन, निम्नलिखित में से किस प्रक्रिया में ऊर्जा मुक्त होती है? किस प्रक्रिया के द्वारा ऊर्जा जो है वो मुक्त होती है? सही जवाब हो जाएगा प्रकाश संश्लेषण, ऑप्शन we correct हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिएगा, डब्ल्यूटीओ का गठन ये कब किया गया था? वर्ष 1986, वर्ष उन्नीस सौ पचानवे, वर्ष उन्नीस सौ उनचास या फिर वर्ष उन्नीस सौ सत्तानवे। डब्ल्यूटीओ का गठन कब किया गया था? सो गाइस डब्ल्यूटीओ का गठन वर्ष उन्नीस सौ पचानवे में किया गया था। ऑप्शन we correct हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिएगा, टाइफाइड से शरीर का कौन सा भाग प्रभावित होता है? टाइफाइड से शरीर का कौन सा भाग प्रभावित होता है? टाइफाइड से आंत जो है ये प्रभावित होता है, तो ऑप्शन we correct हो जाएगा। अगला क्वेश्चन है गाइस, वेनेजुएला की राजधानी क्या है? वेनेजुएला की राजधानी होती है कराकस, ऑप्शन सी करेक्ट हो जाएगा। अगला क्वेश्चन, परमाणु ऊर्जा आयोग की स्थापना कब की गई थी? वर्ष 1948 में, वर्ष 1950 में, वर्ष उन्नीस सौ इक्यावन, वर्ष उन्नीस सौ बावन। परमाणु ऊर्जा आयोग की स्थापना ये की गई थी वर्ष 1948 में, ऑप्शन ए करेक्ट हो जाएगा। सो गाइस नेक्स्ट क्वेश्चन देखिएगा, क्रिप्स मिशन भारत कब आया था? क्रिप्स मिशन भारत वर्ष 1942 में भारत आया था, ऑप्शन सी करेक्ट हो जाएगा। अगला क्वेश्चन है गाइस कि एनरॉन विद्युत परियोजना किस राज्य में है? तो एनरॉन विद्युत परियोजना ये महाराष्ट्र में है, तो ऑप्शन डी करेक्ट हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन की बात करेंगे, मीनाक्षी मंदिर ये कहां पर स्थित है? मीनाक्षी मंदिर ये कहां पर स्थित है? तो मीनाक्षी मंदिर ये मदुरई में स्थित है, ऑप्शन we correct हो जाएगा। सो गाइस नेक्स्ट क्वेश्चन देखिएगा, शेर ए पंजाब के नाम से कौन विख्यात हैं? तो शेर ए पंजाब के नाम से लाला लाजपत राय जो हैं वो विख्यात है, ऑप्शन ए करेक्ट हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिएगा, सो गाइस अगला क्वेश्चन है, भारतीय संसद राज्य के किसी विषय पर कानून बनाने के लिए सक्षम है यदि? ऑप्शन ए करेक्ट हो जाएगा, अनुच्छेद तीन सौ बावन के अंतर्गत आपात स्थिति लागू हो। गाइस नेक्स्ट क्वेश्चन, भारत के राष्ट्रपति के पास आपात अधिकार है चार प्रकार के, दो प्रकार के, पांच प्रकार के या फिर तीन प्रकार के। भारत के राष्ट्रपति के पास आपात अधिकार हैं, ऑप्शन डी करेक्ट हो जाएगा, तीन प्रकार के। सो गाइस अगला क्वेश्चन, भारत का सर्वोच्च वीरता पुरस्कार कौन सा है? भारत का सर्वोच्च वीरता पुरस्कार की बात हो रही है, परमवीर चक्र, ऑप्शन डी करेक्ट हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन देखेगा, सो गाइस अगला क्वेश्चन है कि राउरकेला इस्पात कारखाना की स्थापना निम्नलिखित में से किसके सहयोग से की गई थी? राउरकेला इस्पात कारखाना की स्थापना निम्नलिखित में से किसके सहयोग से की गई थी? ऑप्शन ए करेक्ट हो जाएगा, जर्मनी के सहयोग से की गई थी। अगला क्वेश्चन देखिएगा, निम्नलिखित में से कौन सा राज्य स्वर्ण का अधिकतम मात्रा में उत्पादन करता है? कौन सा राज्य स्वर्ण का अधिकतम मात्रा में उत्पादन करता है? सही जवाब हो जाएगा ऑप्शन ए कर्नाटक।
सो गाइस अगला क्वेश्चन देखेगा, चीन की मुद्रा क्या है? येन, युआन, रोंगिट या फिर वॉन। चीन की मुद्रा है युआन, ऑप्शन we correct हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन देखेगा, भारत में प्रथम ट्रेन कब प्रारंभ की गई? तो भारत में प्रथम ट्रेन वर्ष अठारह सौ तिरपन में प्रारंभ की गई। अगला क्वेश्चन देखेगा। सो गाइस अगला क्वेश्चन है, राष्ट्रपति द्वारा राजस्थान सॉरी राष्ट्रपति द्वारा राज्यसभा के लिए मनोनीत किए गए सदस्यों की संख्या है। तो राष्ट्रपति द्वारा राज्यसभा के लिए मनोनीत किए गए सदस्यों की कुल संख्या होती है दो, ऑप्शन ए करेक्ट हो जाएगा। अगला क्वेश्चन, भारत का पेरिस किस नगर को कहा जाता है? भारत का पेरिस जयपुर शहर को कहा जाता है, तो ऑप्शन ए करेक्ट हो जाएगा। अगला क्वेश्चन देखेगा। अगला क्वेश्चन है गाइस कि भद्रा अभयारण्य किस राज्य में स्थित है? भद्रा अभयारण्य जो है कर्नाटक में स्थित, तो ऑप्शन सी करेक्ट हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन देखेगा, कोशिका की खोज किस वैज्ञानिक ने की थी? कोशिका की खोज गुन्नार मिर्डल के द्वारा की गई, तो ऑप्शन सी करेक्ट हो जाएगा। आज का हमारा सबसे लास्ट क्वेश्चन रहेगा, जीव विज्ञान की वह शाखा क्या कहलाती है जिसमें शैवालों का अध्ययन किया जाता है? जीव विज्ञान की वह शाखा क्या कहलाती है जिसमें शैवालों का अध्ययन किया जाता है? फाइकोलॉजी, ऑप्शन सी करेक्ट हो जाएगा।